हेलो दोस्तों, मैं हूं आपकी sakhi Rukku. Welcome to my channel. दोस्तों, उम्मीद करती हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे और आपकी प्रेगनेंसी भी बहुत ही हेल्दी और हैप्पी चल रही होगी। दोस्तों, अगर आपका प्रेग्नेंसी का आठवां महीना चल रहा है या फिर आठवां महीना शुरू होने वाला है तो ये वीडियो आपके लिए है।
और
प्रेगनेंसी के आठवें महीने में आपके शरीर में क्या क्या बदलाव आते हैं, आपके बच्चे का कितना ग्रोथ हो चुका होता है और आठवें महीने में आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना है, इन सभी बातों को जानने की जो उत्सुकता है आपके मन में बनी रहती होगी। तो दोस्तों, इस वीडियो को पूरा जरूर देखें ताकि आपके सभी डाउट्स क्लियर हो जाए और आपको सही इन्फॉर्मेशन मिले।
देखिए
तो दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें और इस वीडियो को अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो मेरे पेज को फॉलो जरूर करें और वीडियो अगर आपको देखने के बाद पसंद आती है तो इसे लाइक भी जरूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों कि प्रेगनेंसी के आठवें महीने में आपके शरीर में क्या क्या चेंजेस आते हैं। सबसे पहली चीज़ आप नोटिस करेंगे कि आपको गर्मी लगना स्टार्ट हो जाएंगी इस महीने में। चाहे मौसम ठंडा क्यों ना हो, लेकिन आपकी बॉडी इस टाइम पर गर्म रहना शुरू हो जाती है। ऐसा इसलिए हो सकता है क्योंकि इस टाइम पर आपके बॉडी का जो टेम्परेचर है वो काफ़ी बढ़ जाता है, या फिर आपके शरीर में पानी की कमी होती है तो उस वजह से भी आपको ये फील हो सकता है। दूसरी चीज़ जो आप प्रेगनेंसी के आठवें महीने में फील करेंगे वो है फॉल्स लेबर पेन। इसमें क्या होता है, आपको ऐसा लगता है कि आपकी डिलीवरी अब होने ही वाली है, ऐसा आपको फील होता है।
और
ये चीज़ें सातवें महीने में भी आपको हो सकती है, लेकिन सातवें महीने में ये चीज़ आपको सिर्फ तीस सेकंड के लिए हो सकती है, लेकिन आठवें महीने में ये चीज़ आपको तीस सेकंड से लेकर एक मिनट तक हो सकती है। आपको ऐसा लगेगा कि आपकी डिलीवरी अब होने वाली है, आपको ऐसा लेबर पेन होगा जो फॉल्स लेबर पेन होगा। लेकिन अगर आपको जो ये पेन हो रहे हैं ये एक मिनट से लेकर ज़्यादा भी हो रहा है, जैसे पाँच मिनट के लिए, दस मिनट के लिए, पंद्रह मिनट के लिए, तो आपको क्या करना है, देर नहीं करनी है, तुरंत अपने डॉक्टर के पास जाना है और इस चीज़ को आपको इग्नोर नहीं करना है। अगली चीज़ आपको फील होगी कमर दर्द। प्रेगनेंसी के आठवें महीने तक गर्भवती महिलाओं का वजन काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है, साथ ही आपके बच्चे का भी वजन बढ़ जाता है और इस वजह से आपकी यूट्रस पर दबाव पड़ता है, आपके मसल्स पर दबाव पड़ता है और इस कारण आपको कमर दर्द हो सकता है।
नेक्स्ट
नेक्स्ट है दोस्तों, कुछ महिलाओं के साथ प्रेगनेंसी के आठवें महीने में ये भी देखने को मिलता है कि उनका यूरिन पर कंट्रोल नहीं रहता है। जैसे कि अगर वो खांसती है, छींकती है तो उनका यूरिन पास हो जाता है, तो इसमें कोई शर्माने वाली बात नहीं है, आपकी यूट्रस पर दबाव पड़ रहा है।
और
कभी कभी ऐसा हो जाता है और प्रेगनेंसी के आठवें महीने में आपको ये देखने को मिल सकता है। अगली चीज आप देखेंगे दोस्तों, पैरों पर दबाव पड़ना, पैरों में ऐंठन होना, दर्द होना, और ये एक कॉमन प्रॉब्लम है जो प्रेगनेंसी के आठवें महीने में आपको देखने को मिलेगी। प्रेगनेंसी में आपका वेट बढ़ चुका है, आपका बेबी बम्प बढ़ चुका है, जिसकी वजह से आपके पैरों पर पूरा भार आ जाता है और जिसकी वजह से आपको पैरों में दर्द, ऐंठन की समस्या रहती है और ये मोस्टली नाइन्टी परसेंट लेडीज़ में रहती है प्रेगनेंसी के दौरान पैरों में दर्द होने की समस्या। नेक्स्ट चीज़ होती है दोस्तों बवासीर यानी पाइल्स। प्रेगनेंसी के दौरान कुछ महिलाओं को कॉन्स्टिपेशन की समस्या होने लगती है, जिसकी वजह से उनको बवासीर जैसी समस्या का सामना करना पड़ सकता है। तो आप प्रेगनेंसी के दौरान जितना अच्छा फाइबर रिच फूड लेंगी, अच्छे से पानी पिएंगी, फ्रूट्स खाएगी तो आपको कब्ज़ की समस्या नहीं होगी और इसकी वजह से आपको पाइल्स की भी समस्या नहीं होगी। अगली चीज़ है दोस्तों, प्रेग्नेंसी के आठवें महीने में आपको सोने में दिक्कत होने की प्रॉब्लम भी हो सकती है, क्योंकि आपका वेट बढ़ जाता है, बेबी बम बढ़ जाता है, जिसकी वजह से आपको सोने में दिक्कत होने लगती है, नींद न आने की समस्या भी आपको हो सकती है और कई बार वेट बढ़ने की वजह से आपके नसों में उभार आ जाता है, नसों में दर्द होने लगता है।
है।
ये भी एक प्रॉब्लम है जो प्रेगनेंसी के आठवें महीने में कई लेडीज को होती है।
और है। नेक्स्ट है दोस्तों
दोस्तों, व्हाइट डिस्चार्ज, यूट्रस पर दबाव पड़ने के कारण आपको व्हाइट डिस्चार्ज की समस्या हो सकती है और कुछ कुछ लेडीज में स्पॉटिंग भी देखने को मिल सकती है। अगर आपको व्हाइट डिस्चार्ज में बहुत ज्यादा स्मेल आ रही है या फिर प्राइवेट पार्ट में बहुत ज्यादा ईचिंग वगैरह हो रही है तो ऐसे में अपने डॉक्टर को जरूर बताएं।
है।
अब बात करेंगे कि प्रेगनेंसी के आठवें महीने में बच्चे का कितना ग्रोथ हो जाता है। एट मंथ तक बच्चे का जो ब्रेन है वो अच्छी तरह से डेवलप्ड हो जाता है, साथ ही साथ बच्चे की जो बॉडी है वो भी अच्छी तरह से डेवलप हो जाती है, बच्चे के प्राइवेट पार्ट्स भी डेवलप हो जाते हैं।
है।
तो ओवरऑल प्रेगनेंसी के आठवें महीने में बच्चे का काफ़ी ग्रोथ हो जाता है। दोस्तों, अब तक हमने ये जाना कि प्रेगनेंसी के आठवें महीने में आपके बॉडी में कौन-कौन से चेंजेस आते हैं, साथ ही आपके बच्चे का कितना विकास होता है। लेकिन हमें ये भी जानना ज़रूरी है कि हमें आठवें महीने में किन-किन बातों का ध्यान रखना है, कौन सी सावधानियाँ बरतनी है। तो सबसे पहली चीज़ है दोस्तों, आपको बैलेंस डाइट लेनी है और बैलेंस डाइट का मतलब है कि आपको आपकी डाइट में प्रोटीन्स भी लेने हैं, मिनरल्स भी लेने हैं, विटामिन्स भी लेने हैं, जैसे कि आपको फ्रूट्स, दालें, सब्जियां, ये सभी चीज़ें खानी है, नॉनवेज खाना है अगर आप नॉन वेजिटेरियन है तो। नेक्स्ट है दोस्तों, आपको फाइबर रिच डाइट लेनी है। नेक्स्ट है दोस्तों, आपको पानी अच्छे से पीना है, जिसकी वजह से आपको कब्ज की समस्या नहीं होगी और ना ही आपको पाइल्स होगा। और साथ ही साथ आपको जितना हो सके जंक फूड को अवॉइड ही करना है, कोशिश करें कि आप बिल्कुल भी ना खाएं। नेक्स्ट है दोस्तों, आपको रात में आठ घंटे की नींद लेनी है और दिन में भी आप दो घंटे के लिए सो सकती हैं। और आपको पीठ के बल नहीं सोना चाहिए। आप कोशिश करें कि आप लेफ्ट करवट लेकर सोए ताकि अच्छे से ब्लड सर्कुलेशन हो और आपके बच्चे के लिए भी अच्छा है ये और आपके लिए भी अच्छा है। इस टाइम पर अगर आपको कोई दिक्कत वगैरह हो रही है तो आपको कोई भी देसी नुस्खा या फिर कोई भी अपने मन से दवाई नहीं लेनी है, अपने डॉक्टर के मुताबिक ही दवाई ले, क्योंकि ऐसा करने से आपको और आपके बच्चे को खतरा हो सकता है। नेक्स्ट है दोस्तों, इस टाइम पर आपको झटके से नहीं उठना है, किसी भी चीज़ का आप सपोर्ट लें। इस टाइम पर आप वॉक ज़रूर करें, साथ ही अपने डॉक्टर से पूछकर आप योगा एक्सरसाइज करें, जो डॉक्टर कहे वही एक्सरसाइज करें, ये आपके लिए अच्छा होगा। और इस टाइम पर आपको एक्टिव रहना है और बहुत ज़्यादा वेट आपको नहीं उठाना है इस टाइम पर। नेक्स्ट है दोस्तों, इस टाइम पर रेगुलरली आपको आपका हीमोग्लोबिन, शुगर वगैरह चेक करवाते रहना चाहिए, क्योंकि इस टाइम पर ये चीज़ें ऊपर नीचे होती रहती है जो आप पर और आपके बच्चे पर बुरा असर डाल सकती है। और लास्ट और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों, आपको इस टाइम पर खुश रहना है, टेंशन और स्ट्रेस से दूर रहना है, ताकि आपकी प्रेगनेंसी की जर्नी बहुत ही अच्छे से हो। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमने जाना कि प्रेगनेंसी के आठवें महीने में क्या-क्या होता है और आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना है। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। तो दोस्तों, मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye, take care, stay healthy, stay happy and thanks for watching.